Hello dear mothers and parents, स्वागत है आपका divine baby soul में। अगर आप पहली बार माँ बन रही है तो आपके दिमाग में ये सवाल अक्सर आता होगा कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी होगी या सी सेक्शन डिलीवरी होगी। तो अगर आप कुछ खास लक्षणों पर ध्यान देते हैं तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी या फिर सिजेरियन डिलीवरी हो जाएगी। तो आज के इस वीडियो में हम यही खास लक्षण बताएंगे जिससे आप बहुत ही अच्छी तरह से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी होगी तो आप किस तरह का महसूस करते हैं। अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे हम गर्भ संस्कार और प्रेगनेंसी रिलेटेड वो सारी जानकारी शेयर करते हैं जो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। सबसे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि किन किन कंडीशन में नॉर्मल डिलीवरी होना बहुत ही मुश्किल है। जैसे कि आपको प्लेसेंटा प्रिविया है और आपका बेबी जो है वो ब्रीच पोजीशन में है, या आपको प्राइवेट पार्ट्स में कोई इन्फेक्शन है, आपके यूट्रस में कोई इन्फेक्शन है, अगर आपकी मिसकरेज की पुरानी हिस्ट्री रही है तो भी आपको नॉर्मल डिलीवरी में थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है या तो आपको थायराइड की प्रॉब्लम है, अगर आपको किसी भी प्रकार की ब्लीडिंग हो रही है तो इन सारी कंडीशन में नॉर्मल डिलीवरी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो अब मैं आपको जो लक्षण बताने जा रही हूँ उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी होगी। सबसे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी के लक्षण क्या-क्या होते हैं। देखिए, डॉक्टर ने आपको एक एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी दी होगी और ये लक्षण आपको डेट ऑफ डिलीवरी के चार हफ्ते पहले दिखना शुरू हो जाते हैं, जिनमें से सबसे पहला लक्षण होता है बच्चे के मूवमेंट में कमी आ जाना। प्रेगनेंसी के आठवें महीने के आसपास बच्चा अपने सर को माँ के पेल्विस में फंसा देता है, जिनकी वजह से बच्चे की मूवमेंट बहुत कम हो जाती है। और अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि इसका मतलब यह है कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने के चांस ज़्यादा है। नॉर्मल पोजीशन मतलब बच्चे का सर नीचे आ जाता है और उसका जो धड़ है वो ऊपर की ओर होता है। इसे हम नॉर्मल पोजीशन कहते हैं नॉर्मल डिलीवरी के लिए। दूसरा लक्षण यह है कि प्रेग्नेंट महिला को बार-बार टॉयलेट जाने की इच्छा होती है। बच्चे का जो सर है वो माँ के यूरिनरी ब्लेडर को पुश करता है।
जिनकी वजह से माँ को बार बार टॉयलेट जाने की इच्छा होती है। वैसे तो प्रेगनेंसी के दौरान पूरे वक्त ही आपको बार बार टॉयलेट जाने की इच्छा होती ही है, लेकिन प्रेगनेंसी के आठवें महीने के बाद आपको पाँच या पंद्रह मिनट के अंदर ही टॉयलेट जाने की इच्छा होती है तो इसका मतलब यह है आपका शिशु आपके यूरिनरी ब्लेडर पर प्रेशर डाल रहा है और ये भी एक संकेत है कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस ज़्यादा है। तीसरा महत्वपूर्ण लक्षण है कि पीठ के निचले हिस्से में दर्द होना। वैसे तो प्रेगनेंसी के पूरे सफ़र के दौरान आपको पीठ में हल्का हल्का दर्द हो सकता है, लेकिन प्रेगनेंसी के आठवें महीने के बाद अगर आपको पीठ के निचले हिस्से में ज़्यादा और तेज दर्द हो तो ये भी एक संकेत हो रहा है कि आपके नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस ज़्यादा है। इसके अलावा प्रेग्नेंट महिलाओं को खुद भी महसूस हो सकता है कि उनका शिशु थोड़ा सा नीचे आ गया है और उसका जो सर है नीचे की तरफ हो रहा है। उसके बाद का जो महत्वपूर्ण लक्षण है वो है कि आपके बच्चेदानी का मुंह का खुल जाना। वैसे एक डॉक्टर ही उसकी जांच कर सकते हैं और बता सकते हैं कि आपके बच्चेदानी का मुंह खुला है कि नहीं। अगर खुला है तो कितना खुला है तो वो भी एक डॉक्टर ही बता सकते हैं। बच्चेदानी का मुंह का खुल जाना एक संकेत है कि आपको नॉर्मल डिलीवरी जल्दी ही होने वाली है। उसके अलावा जब माँ का पेट नीचे की ओर आने लगता है तो एक संकेत है कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने वाली है, क्योंकि तब जाके बच्चा अपनी नॉर्मल पोजीशन ले सकता है। आशा रखती हूँ कि आपको हमारा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। ऐसी ही अन्य जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।